ठान कर देखो हृदय में, काम कोई मुश्किल नहीं, और तुम कभी भी ये ना सोचो नहीं ये मुमकिन नहीं।
हेलो फ्रेंड्स, मैं Dr. Amit Maheshwari आप सभी का स्वागत करता हूं आज की इस इंफॉर्मेटिव training वीडियो में। फ्रेंड्स, मेरा कोई भी इंफॉर्मेटिव training वीडियो मिस ना हो, इसके लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और training वीडियो की रेगुलर नोटिफिकेशन आपके पास आती रहे, इसके लिए नोटिफिकेशन बेल को ऑन करना ना भूलें। फ्रेंड्स, आज हम बात करेंगे एक ऐसे सिस्टम के बारे में, एक ऐसे तरीके के बारे में जो किसी भी व्यक्ति को आसानी से अमीर बनने में मदद करता है। हम में से बहुत सारे लोग जब इस वीडियो को देख रहे होंगे तो उनके मन में एक सवाल होगा कि क्या कोई व्यक्ति किसी को अमीर होने के सिद्धांतों को सिखा सकता है? क्या अमीर बनना भी बहुत आसानी से सीखा जा सकता है? क्या अमीर व्यक्तियों के जीवन में कुछ सिद्धांत होते हैं? आज मैं आपको बताऊंगा कि यदि अपनी लाइफ में आप इन पांच प्रिंसिपल्स को फॉलो करेंगे तो बहुत ही कम समय में आप बहुत अधिक अमीर बन जाएंगे। और ये सिद्धांत जिस बुक से लिए गए हैं उस बुक का नाम है richest man in the Babylon. दोस्तों, हमने बहुत सारे लोगों को ये कहते हुए सुना है कि hard work is the key of success, लेकिन यदि हर व्यक्ति hard work करता है तो क्या उसको सफलता हासिल होती है? Friends, hard work is not a key of success, क्योंकि यदि hard work is the key of success होता तो शायद हर मजदूर बहुत अधिक कामयाब होता, लेकिन एक मजदूर के कामयाब होने के चांसेस भी ना के बराबर होते हैं। Smart work is the key of success. जो व्यक्ति अपने जीवन में सही दिशा में सही निर्देशों का पालन करते हुए मेहनत करता है, वही व्यक्ति अपने जीवन में हमेशा कामयाब होता है। यदि आप अपने जीवन में बहुत अधिक बुलंदियों को हासिल करना चाहते हैं और फाइनेंशियली बहुत अधिक अमीर बनना चाहते हैं तो अमीरी के इन नियम को ध्यान से सुनिएगा, समझिएगा, लिखिएगा और रोजाना मेरे बताए हुए नियमों का अनुकरण करने पर एक दिन आप बहुत अमीर व्यक्ति बन जाएंगे। अमीरी का पहला नियम, आप जितनी भी इनकम कमाते हैं कम से कम उसका 10% सेविंग के रूप में बचा के रखें और आप देखेंगे कि धीरे धीरे ये सेविंग बहुत बड़ा अमाउंट बन जाएगा। अमीरी का अगला नियम, दोस्तों, प्राकृतिक रूप से मिलने वाला समय सभी व्यक्ति को समान रूप से मिलता है। आप गोरे हैं या काले, आप छोटे हैं या बड़े, आप भारतीय हैं या विदेशी, इस बात से कोई फर्क नहीं पड़ता। प्राकृतिक रूप से मिलने वाला समय सभी व्यक्तियों को समान रूप से मिलता है। लेकिन यदि आप बहुत अधिक अमीर बनना चाहते हैं तो हमेशा अपने समय में दूसरे का समय खरीदने की कोशिश करें। जब आप दूसरे का समय खरीदने का नियम अपने जीवन में अपनाते हैं तो आपकी प्रगति कई गुना बढ़ जाती है और साथ ही साथ आप बहुत जल्द अमीर बन जाते हैं। इसको एक उदाहरण के माध्यम से समझते हैं। बहुत सारे प्रोफेशनल्स हमेशा अपने समय को बेचते हैं, वो दूसरे का समय खरीदने में सक्षम नहीं हो पाते हैं। एक प्रोफेशनल डॉक्टर अपने पेशेंट्स का जब ट्रीटमेंट करता है तो मान लीजिए एक डॉक्टर प्रति घंटे एक हज़ार रुपये चार्ज करता है और अमूमन पूरे दिन में आठ घंटे वो अपने क्लिनिक को संभालता है। इसका मतलब पर डे वो एट थाउजेंड रुपीज़ जनरेट करता है। इसका मतलब वह रोज़ाना आठ हज़ार रुपये कमाता है। उसी की अपेक्षा एक दूसरा बिजनेसमैन जो उस प्रोफेशन को बिजनेस की तरह से देखता है, वह एक हॉस्पिटल बनाता है और वहां पर उस विधा के बहुत सारे डॉक्टर्स को जॉब पर रखता है। और यदि मान लीजिए उसके हॉस्पिटल में दस डॉक्टर काम करते हैं तो वो रोज़ाना आठ घंटे में आठ हज़ार रुपये नहीं अस्सी हज़ार रुपये का टर्नओवर जनरेट करता है और उसका एक शेयर डॉक्टर्स को देता है और वह व्यक्ति निरंतर दूसरे लोगों का समय खरीदना शुरू करता है और एक दिन वह व्यक्ति बहुत बड़े हॉस्पिटल का मालिक बनता है और साथ ही साथ नंबर ऑफ ब्रांचेस को बढ़ाकर अपने आप को और अधिक और अधिक और निरंतर अमीरी की ओर ले जाता है। अमीरी का अगला नियम कि आज आप जिस तरह के सर्कल में हैं, आने वाले समय में आपका भविष्य भी वैसे ही निर्धारण होगा। अमीरी का अगला नियम दोस्तों, अमीर व्यक्तियों के अंदर एक बहुत बेहतरीन आदत होती है, वो हमेशा training प्रोग्राम्स के माध्यम से अपनी जानकारी को, अपने नॉलेज को बहुत अधिक बढ़ाते हैं और नॉलेज बढ़ने के साथ-साथ अपने व्यापार, अपने प्रोफेशन, अपने इन्वेस्टमेंट, अपने इंफ्रास्ट्रक्चर को लगातार डेवलप करते हैं। वह लोगों से काम कराना पसंद करते हैं और उनका पैसा हमेशा उनके लिए काम करता है, जिससे उनके होने या ना होने पर उस व्यवसाय पे, उस प्रोफेशन पे कोई प्रभाव नहीं पड़ता। अगर आप लाइव training प्रोग्राम अटेंड करना चाहते हैं या अपने राज्य में training प्रोग्राम ऑर्गेनाइज कराना चाहते हैं तो मेरी टीम को कांटेक्ट करें। अगर आपको यह इंफॉर्मेटिव वीडियो पसंद आया तो अपने फ्रेंड्स के साथ इसको शेयर करना ना भूलें और जिस विषय पर आप जानकारी चाहते हैं कमेंट बॉक्स में अवश्य लिखें।